नमस्कार दोस्तों मैंने नाम है कासा अक्ष्य और आप देख रहे हैं दियेच एफ एफट डम दोस्तों हांतर सकांट के बाद एक बार फिल से वो बहस उट खड़ी हुई है जिसमें कई लोगों ने पिरिता के उस वीडियो को देखा ही होगा जिसमें वो बोलते हुए दिखाई दे रही है यह वीडियो शोशल मीडिया प्लाटफॉर्म पर जबरदस तरीके से वायल हुआ कई लोगों ने इसे शेयर किया कई लोगों के इस पर रियाक्शन भी आई शेयर करने वालों में अमित मालवे भी हैं किसी भी सूरत में उजागर नहीं कर सकते चाहे वो दुनिया से जली ही क्यों न गई हूँ क्या किया है अमित मालवे ने और क्या हो सकती है से लेकर सजा वो आपको बताएंगे और ऐसे मामलों में क्या है सूरीम कोर्ट की गाड लाइन जब बात होती है रेट के आरोपो को लेकर अमित मालवे ने क्या क्या है वो पहले जानिये अमित मालवे पिछले कुछ दिनों से हाथरस मामले पर ट्वीट कर रہ रहे है और इसी कड़ी में अमित मालवे ने 2 October को एक वीडियो ट्वीट किया था इसमें बताया जा रहा है कि पिडिता लड़की का चहरा साफ तोर पर देखा जा सकता है जिसे लेकर कानूनी करवाय भी हो सकती है इस वीडियो को ट्वीटर पर शेयर करते हैं अमित मालवे ने लिखा कि हातरस की पिडिता अलिगर्ड मुसलिम युनिवर्सिटी के बाहर एक रिप्रूटर को बता रही है कि उसका गला घोटने की कोशिश हुई जैसा कि कहा जा रहा है कि इस वीडियो में मृतक युविती का चहरा साफ नजर आ रहा है तो उससे लेकर ये कहा जाता है कि भारतिय कारूनों के अनुसार यौन हिंसा के मामलों में पिडिता की पहचान जाहिर नहीं की जा सकती यहां की यौन हिंसा तक या बलतकार का शक होने पर भी पीडिता की पहचान जाहिर नहीं की जा सकती पर अमित मालवे ने इस वीडियो को पोस्ट करते वे लिखा कि इसका मतलब ये नहीं कि अपराद को कम आगा जा रहा है लेकिन एक गंभीर अपराद को दूसरे किसी गंभीर अपराद का रंग देना उचित नहीं इस पर अब राश्ट्रे महिला योग की अध्यक्ष रेखा शर्मा ने मीडिया से कहा है कि अगर वो बलतकार पीडिता है तो उसका वीडियो ट्वीट करना दुरुभाग्यपून और ग्यार कानूनी भी है अब भारतिय डंट सहिता यानि IPC के मताबिक अगर कोई किसी यौन हिंसा के पीडिता या संभावित पीडिता की पहचान उजागर करता है तो उसे दो साल तक की जेल हो सकती है साल 2018 में सुप्रीम कोट ने भी ये सबस्ट किया था कि IPC के सेक्शन 228A का मतलब सिर्फ पीडिता का नाम उजागर करना ही नहीं बलकि मीडिया में छपी किसी भी जानकारी से उसकी पहचान नहीं उजागर होनी चाहिए कोट ने ये भी कहा था कि पीडिता की मौत के बावजूद भी उसकी पहचान उजागर नहीं की जा सकती चाहिए उसके परिवार ने भी इसकी इजाजक क्यों न दे दी हो पर यहां अमित मालवे ने अपने ट्वीट्स के जरिए ये बताने की कोशिश की है कि ये यॉन का मामला है ही नहीं हादरस की घटना को लेकर अमित मालवे ने और भी कई ट्वीट्स किये हैं उन्होंने 2 अक्टोबर को एक और वीडियो ट्वीट किया जिसनोंने कहा कि ये लड़की की मां का घटना के ततकाल बाद का बयान है इस वीडियो में महिला एक संदीप नाम के आदमी का नाम ले रही है और अमित मालवे अपने इतन सभी ट्वीट्स के जरी ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि उस्तरप्रदेश को बदनाम करने की साधिश रची जारी है और जब सुप्रीम कोट ने यादेश दिये हैं कि पीडिता का नाम किसी भी हालत में कहीं भी उज आगर नहीं होना चाहिए ऐसे में अमित मालवे का उस्तरप पीडिता का जो वीडियो बताय जा रहा है उसे पोस्त करने को आप किस तरह से देखते हैं कमेंट शेक्शन में लिखर बताएं इस वीडियो को लाइट करें शेयर करें हमारे चैनल दिये चैनल को कर ले इस वीडियो को यहां तक देखने के लिए आपका धन्यवाद नमस्कार